हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में मैं आपको सिखाने वाली हूँ तीन तरीके ke pad के बारे में। तो ये pad हम ब्लाउज़ में अटैच करते हैं, किस साइज़ का pad कौन से ब्लाउज़ में अटैच करेंगे ये आप आज की वीडियो में सीखेंगे। तो बात करती हूँ मैं राउंड pad से। तो ये राउंड pad है, इसकी जो ऊपर की ये बाउंड्री है, इसी के एक कॉर्नर पर इनका साइज़ भी लिखा होता है। मेरे इस pad में लिखा नहीं है बट लेकिन बाकी pad में सब में लिखा हुआ आता है। तो जिस साइज़ का भी pad पे साइज़ लिखा है वही सेम साइज़ आप अपनी ब्लाउज़ में या आप अपने गाउन में अटैच कर सकते हैं। तो ये जो pad है राउंड वाला pad फ्रेंड्स, तो ये मैं सिर्फ और सिर्फ स्मॉल साइज़ में यूज़ करती हूँ, क्योंकि अगर आप इसको हैवी साइज़ में यूज़ करेंगे तो ये जो pad है इसका स्टफ़ बहुत मोटा है, तो ये साइज़ को और भी ज़्यादा बढ़ा देता है। तो इसके लिए मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगी कि आप 34 साइज़ के ऊपर वाले साइज़ों में इस pad को अटैच करें। आप इसको स्मॉल साइज़ में pad को अटैच कीजिए। स्मॉल साइज़ वाले जो ब्लाउज़ होते हैं, गाउन्स होते हैं 32, 30 साइज़, उसमें आप इसको अटैच कर सकते हैं। अब बात करते हैं हम इस टाइप ke pad के बारे में। तो फ्रेंड्स ये इम्पोर्टेड pad है और इसके जो यहाँ पर कॉर्नर जो दोनों साइडों में निकले होते हैं, इसी के ऊपर यहाँ पर इसमें नंबरिंग लिखी होती है। तो ये ए, बी और सी, हर जो 32 का साइज़ आता है उसमें ए, बी, सी तीनों साइज़ आते हैं, कप साइज़। तो आप उसी के अकॉर्डिंग अटैच कर सकते हैं। Thirty four, thirty five, thirty six। तो ये कम साइज़ में आप स्मॉल साइज़ जो होते हैं उसमें आप इन pad को इस्तेमाल नहीं कीजिए, क्योंकि ये एक तो बहुत सॉफ्ट होता है, बहुत पतला pad होता है, तो साइज़ इसमें अच्छे से नहीं बन पाता है और इसकी फिटिंग भी अच्छी नहीं आएगी। लेकिन हैवी साइज़ में आप हमेशा इसी pad का इस्तेमाल करेंगे तो ये pad बहुत अच्छा रहेगा। हैवी साइज़ में मैं हमेशा इसी pad का इस्तेमाल करती हूँ। तो आप जब भी आप 38 साइज़ या उससे ज़्यादा साइज़ वाले ब्लाउज़ आप बनाते हैं तो आप इसी pad का इस्तेमाल कीजिए। ये बहुत अच्छे से अटैच भी हो जाता है। आगे आने वाली वीडियोस में मैं आपको बताऊंगी कि इस pad को किस तरीके से डमी पे अटैच करते हैं। तो डमी पे ही सेट करके ये बनाया जाता है। अब बात करते हैं हम आई pad के बारे में। इसको आई pad बोलते हैं क्योंकि ये एक तो आईज़ की शेप में होता है और ये थोड़ा सा डिफरेंट तरीके की जो हमारी ड्रेसेस होती हैं उसमें हम इसको अटैच करते हैं। रेड कारपेट आउटफिट्स में भी हम इसको यूज़ करते हैं। आगे आने वाली वीडियोस में मैं आपको वो भी सिखाऊंगी। इस pad को किस तरीके से अटैच किया जाता है वो भी मैं आपको आगे आने वाली वीडियोस में सिखाऊंगी। वैसे मैंने एक वीडियो बनाई है corset के लिए के ऊपर, तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने तीनों टाइप के जो pad हैं उसका इस्तेमाल कहां पर कैसे करते हैं वो मैंने आपको बता दिया है। I hope कि आपको ये वीडियो यूज़फुल लगा हो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। फ्रेंड्स आपको कोई भी डाउट हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर भी मुझे फॉलो कर सकते हैं। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।